घर में जो मार्बल लगाई जाती है, मार्बल की फ्लोरिंग कराई जाती है, तो मार्बल का फ्लोरिंग यानी मार्बल पत्थर लगाने में हमारा कितना वहाँ पे खर्च लग जाता है। मार्बल लाना, कितने रुपए की मार्बल आ रही है, उसको लगाने का लेबर चार्ज क्या लगता है। जो साइड साइड में आप ब्लैक कलर की ये जो ग्रेनाइट के बॉर्डर दिखते हैं, ये अलग से लगाई जाती है। ये ग्रेनाइट इसमें कितना लगेगा, उस बॉर्डर का लेबर हमारा कितना लेता है। फिर मार्बल के ऊपर हम पॉलिश करवाते हैं तो कैसा कैसा पॉलिश करानी है। तो ये सभी कुछ यहाँ पे अगर आप एक कमरे में 10 बाई 10 के यानी 100 स्क्वायर फीट के एक कमरे में आप अगर मार्बल लगवाते हैं, उसमें ब्लैक कलर का आप ये सा, साथ में बॉर्डर भी दिलवाते हैं, तो आपका टोटल उसमें कितना खर्च होने वाला है, सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में डिटेल में बताऊंगा। बस आपको काम क्या करना है, वीडियो को एंड तक देखना है। दोस्तों ये वीडियो देखने के बाद आपका घर में अगर आप पूरे घर में मार्बल लगाना चाहते हैं, चाहे आपका कितना भी बड़ा एरिया हो, तो आसानी से आप उस इसके मदद से, इस वीडियो की मदद से अपने घर का टोटल मार्बल लगाने का खर्च निकाल सकते हैं। तो चलिए वीडियो को डिटेल में शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो डिटेल में शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो जैसा कि आपको बताया कि एक जो कमरा है वो हमारा यहाँ पे 10 फीट बाई 10 फीट का ये कमरा है, ठीक है, यानी कि 100 स्क्वायर फीट का ये हमारा रूम है। तो 100 स्क्वायर फीट के रूम में हम यहाँ पे मार्बल जो लगा रहे हैं, जैसा मैं आपको डिज़ाइन दिखाया था कि मार्बल वहाँ पे लगाया जा रहा है और साइड साइड में यहाँ पे दो पट्टी चल रही है एक एक इंच की, ग्रेनाइट की ब्लैक कलर की, आप यहाँ साइड में भी देख रहे हैं। तो उसका हम यहाँ पे टोटल जो कॉस्ट निकाल रहे हैं, तो वो सबसे पहले देख लेते हैं कि जो मैं यहाँ पे मार्बल लिया हूँ वो थोड़ा सा अच्छे क्वालिटी का यहाँ पे मार्बल ले लिया हूँ, साठ रुपया स्क्वायर फीट वाला, ठीक है। तो साठ रुपया स्क्वायर फीट वाला हमारा टोटल जो रूम का एरिया हो रहा है कितना, सौ स्क्वायर फीट हो रहा है। तो यानी कि साठ इंटू आप सौ कर दीजिए तो छः हज़ार रुपये का हमारा यहाँ पे मार्बल हो गया, ठीक है। उसके बाद क्या है कि इसको मार्बल को लगाने के लिए जो हमने रेट तय किया था अपने ठेकेदार से कि हम कितने रुपये स्क्वायर फीट देंगे, तो उसने बोला था कि बीस रुपये आप स्क्वायर फीट दे दीजिएगा, क्योंकि मेरे पास तीन चार कमरे और भी हैं पूरे, मतलब पूरे जो हॉल है, कमरे हैं, सब में हमें मार्बल की फ्लोरिंग करवानी है। तो एक यहाँ पे रूम का मैं बता रहा हूँ आपको, तो बीस रुपये स्क्वायर फीट वो बोला था, तो बीस और हमारा टोटल एरिया कितना था कमरे का, सौ स्क्वायर फीट एक कमरे का, ठीक है। तो बीस इंटू सौ आप कर दीजिए, तो आप देख सकते हैं कि दो हज़ार रुपया हमारा यहाँ पे सिर्फ मार्बल का फिटिंग करने में चला गया, ठीक। अब इस मार्बल को फिटिंग करने के लिए आपको चाहिए क्या, सीमेंट। अब सीमेंट अब मान लीजिए कि मार्बल जो आप लगाएंगे उसके नीचे आप क्या मसाला भी लगाएंगे, यानी सीमेंट और बालू का मसाला हमको लगाना है। तो हम यहाँ पे एक रेशियो पाँच का हम क्या किए हैं कि मसाला ले लिए हैं, एक रेशियो पाँच का हम यहाँ पे मसाला लगा रहे हैं। तो उसके लिए हमें कितना टोटल चार बैग सीमेंट इस्तेमाल हुआ है। और इसके लिए नॉर्मल हम सीमेंट ले लिए हैं, ये मसाले में भी लगा है जो आप सीमेंट और सैंड के नीचे मोर्टार बना के लगाएँगे, फिर मार्बल के नीचे जो सीमेंट का घोल होता है यानी कि सीमेंट स्लरी बना के फिर उसको वहाँ पे डाला जाता है, तब वो मार्बल हमारा चिपकता है। तो वहाँ पे उसके लिए भी तो नॉर्मल सीमेंट हमने ले लिया है, अल्ट्राटेक का पीपीसी जो सीमेंट आता है तीन सौ सत्तर रुपये मुझे मिल गया है एक बैग सीमेंट। तो यहाँ चार बैग हमारा सीमेंट लग रहा है, तो तीन सौ सत्तर इंटू चार आप कर देंगे तो चौदह सौ अस्सी रुपये का हमारा यहाँ पे आपका सीमेंट हो गया, ठीक है। उसके बाद आ जाता है क्या कि इसके फिर मसाले के लिए आपको सैंड चाहिए। तो सैंड यानी कि जो बालू हो गई, रिवर सैंड हो गई, पीली वाली हम यहाँ पे लिए हैं, तो हमारा टोटल कितना 25 क्यूबिक फीट हमारा लग जा रहा है इसमें मोर्टार में। तो हमारा एक क्यूबिक फीट जो सैंड का रेट है वो साठ रुपये प्रति क्यूबिक फीट है अभी मार्केट में। तो पच्चीस इंटू साठ कर देंगे तो पंद्रह सौ रुपये का हमारा यहाँ पे सैंड लग गया है, यानी कि जो बालू है बालू लग जा रही है। उसके बाद अगला चीज़ आता है हमारा क्या, वाइट सीमेंट। अब दोस्तों वाइट सीमेंट यहाँ जब आप मार्बल बिछाते हैं, मोर्टार अपना बिछा लेते हैं, मसाला बिछा लेते हैं, फिर सीमेंट स्लरी वगैरह लगाते हैं, तो उसके ऊपर आपको अगर सफ़ेद कलर का मार्बल है तो सफ़ेद वाइट सीमेंट उसमें लगाया जाता है, डाला जाता है, तब मार्बल को चिपकाया जाता है। तो यहाँ पूरा ये समझ लीजिए कि एक बैग मेरा वाइट सीमेंट कुछ बर्बाद भी होता है, तो पचास के जी का हमने एक वाइट सीमेंट ले लिया था, लगभग बिरला वाइट का एक हज़ार रुपये का हमारा वाइट सीमेंट मिल गया था। फिर उसके बाद जैसा मैं आपको बताया कि इसमें हमारा क्या है कि साइड साइड में एक एक इंच की दो, आप देख रहे हैं कि दो लाइनें जा रही हैं पट्टी की, ये ब्लैक कलर की। इससे क्या है कि खूबसूरती थोड़ी सी हमारी मार्बल की बढ़ जाती है, फ्लोरिंग की बढ़ जाती है, थोड़ा सा अलग लुक दिखाई देता है। तो उसके लिए जो हमने ग्रेनाइट लिया था वो हमारा टोटल, पहले मैं क्या किया कि उसको मान लीजिए कि आप ग्रेनाइट खरीदेंगे, मार्केट में जाएंगे तो आपको स्क्वायर फीट में बताना पड़ेगा दुकानदार को कि इतना स्क्वायर फीट माल दे दो। तो फिर उसके लिए हमने टोटल पंद्रह स्क्वायर फीट का एक ग्रेनाइट का टुकड़ा ले लिया था, ठीक है, एक कमरों के लिए। मतलब तो मैं पूरा पीस ले लिया, उसी में से पंद्रह पंद्रह करके तीन कमरे में मेरे लग गए, तो एक पीस वो मेरा काम आ गया। तो उसमें क्या है, एक कमरे में पंद्रह स्क्वायर फीट ग्रेनाइट लग रहा है। तो यहाँ जो ग्रेनाइट मैं लिया हूँ वो ले लिया हूँ अस्सी रुपये फीट वाला, अस्सी रुपये स्क्वायर फीट वाला जो ग्रेनाइट है ब्लैक कलर का वो मैं ले लिया हूँ। तो फिर पंद्रह इंटू पंद्रह हमारा स्क्वायर फीट टोटल ग्रेनाइट हमने लिया था और अस्सी रुपये रेट मिला। तो यहाँ पे बारह सौ रुपये का हमारा ग्रेनाइट पत्थर आ गया। फिर क्या है कि जब ये दो पट्टी जो जा रही है एक एक इंच की, यानी कि जो बॉर्डर ये बन रही है, तो उसको क्या है अब लेबर उसको काटेगा, फिर उसको फिटिंग करेगा, फिक्सिंग करेगा। तो यहाँ पे क्या है कि ये पट्टी जो है ये रनिंग फिट में नापा जाता है, चाहे आप एक इंची के बनवाएं, दो इंची, तीन इंची, तो ये रनिंग फिट में चलती है। तो यहाँ पे टोटल जो मैं नापा था अपना दस बाई दस के कमरे में, तो अस्सी रनिंग फिट हमारा ये बॉर्डर चल रहा है साइड साइड में दो पट्टी, ठीक है। तो ये बीस रुपया रनिंग फिट हमारा यहाँ पे लेबर लिया है। तो अस्सी इंटू बीस करेंगे तो सोलह सौ रुपया हमारा सिर्फ ये जो दो पट्टी साइड साइड में चल रही है उसको लगाने में लग गया है। उसके बाद क्या है, लास्ट में जब हम सब काम कर लेते हैं तो फिर मार्बल की पॉलिशिंग की जाती है, यानी घिसाई की जाती है। तो पॉलिशिंग इसलिए ज़रूरी है क्योंकि दोस्तों फिर उसका जो फिनिशिंग होता है, जितना आप मार्बल पे पॉलिश करेंगे उसकी शाइनिंग बढ़ती है। तो उसमें एक बार दो बार समझिए कि दो तीन बट्टी यूज करके अलग अलग उसकी घिसाई की जाती है। पॉलिशिंग तो आपके ऊपर डिपेंड है कि आप कैसा कराते हैं। पॉलिशिंग आपका दस रुपये से स्टार्ट होकर अस्सी रुपये सत्तर रुपये तक में होती है। तो नॉर्मल यहाँ पे अपने घर के लिए देखा जाए तो मैं यहाँ एक पंद्रह रुपये स्क्वायर फीट पॉलिश का यहाँ पे चार्ज ले लिया हूँ, ठीक है। तो हमारा टोटल एरिया था सौ स्क्वायर फीट एक कमरे का, तो पंद्रह इंटू सौ करेंगे तो आप पंद्रह सौ रुपया हमारा पॉलिश में चला गया। अब टोटल जो देखा जाए एक दस बाई दस के यानी सौ स्क्वायर फीट कमरे में जो हमारा मार्बल लगाने का, marble flooring करने का जो कॉस्ट आ रहा है, ये ब्लैक कलर की पट्टी लगा के ग्रेनाइट की, वो देखिए छः हज़ार हमारा मार्बल का हो गया था, दो हज़ार हमारा लेबर चार्ज हो गया था मार्बल लगाने का, चौदह सौ अस्सी रुपये की हमारी सीमेंट हो गई थी, पंद्रह सौ रुपये की हमारी सैंड बालू हो गई थी, एक हज़ार रुपया हमारा वाइट सीमेंट में चला गया, फिर बारह सौ रुपया हमारा ग्रेनाइट जो हमने ख़रीदा था बॉर्डर के लिए उसमें चली गई, फिर उस बॉर्डर को लगाने के लिए जो लेबर चार्ज था वो सोलह सौ रुपये उसमें चला गया, पंद्रह सौ रुपया हमारा फिर मार्बल लगने के बाद फिर हमने जो पॉलिश कराया उसमें चला गया। टोटल आप जोड़ दीजिएगा तो आप देखिएगा कि आपका जो टोटल कॉस्ट आएगा वो आ जाएगा यहाँ पे सोलह हज़ार दो सौ अस्सी रुपये। ये हमारा टोटल कॉस्ट आ जा रहा है। तो एक अगर आप दस बाई दस के यानी सौ स्क्वायर फीट के कमरे में आप अगर मार्बल लगवा रहे हैं तो सोलह हज़ार दो सौ अस्सी रुपये।